तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप किसी भी black and white photo को कुछ इस तरह से कलर में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, जैसा कि अभी आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हो। तो अगर आपके पास भी कुछ इस तरह का black and white photo है और उसे आप कलर में कन्वर्ट करना चाहते हो कुछ इस तरह से, तो उसके लिए सिर्फ आपको इस वीडियो को पूरा देखना है और इसे आप बनाना सीख जाएंगे अपने photoshop के अंदर। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रजा कुमार और आप देख रहे हो आपका अपना YouTube channel advancetechraja. तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मेरे पास अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक black and white photo है। तो सबसे पहले हम इसका जो बैकग्राउंड है वो रिमूव करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे कोई सा भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ से आपको गूगल को ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद अभी आपको यहाँ पे टाइप करना है रिमूव बीजी। तो जैसे आप रिमूव बीजी लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे पहला वेबसाइट आएगा रिमूव बीजी डॉट कॉम। तो सिंपली आपको इस वाले वेबसाइट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपलोड इमेज पे क्लिक करना है और यहाँ से आपका जो भी black and white photo हो जिसका कि आपको बैकग्राउंड रिमूव करना हो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि इसका जो बैकग्राउंड है वो रिमूव हो रहा है। तो आपको यहाँ पे पाँच से दस सेकेंड वेट कर लेना है और पाँच से दस सेकंड वेट करने के बाद अभी आप देख सकते हो कि इसका जो बैकग्राउंड है वो रिमूव हो चुका है। और ये बैकग्राउंड रिमूव होने के बाद अभी आपको यहाँ पे डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो इमेज है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो इमेज डाउनलोड होने के बाद अभी हम इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे पास अभी दो इमेज हो चुका है, जो कि है एक है बिना बैकग्राउंड का और एक है बैकग्राउंड वाला। तो हम ये दोनों इमेज को कुछ इस तरह से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम photoshop के अंदर इस तरह से ड्रैग करके छोड़ देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो दोनों इमेज है यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ये ओरिजिनल इमेज पे आते हैं जो कि हमारा बैकग्राउंड वाला है। तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से क्रॉप टूल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से फ्रंट इमेज पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो इसका जो साइज है आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है एक बार ऐसे, इसको जो ओरिजिनल फोटो है उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट करके यहाँ पे इस फ्रंट इमेज पे क्लिक करना है। तो इसका यहाँ पे साइज शो कर जाएगा। ये साइज शो करने के बाद अभी आपको यहाँ पे मूव टूल को सिलेक्ट करना है और यहाँ से हम इस वाले इमेज को सिलेक्ट करके कंट्रोल ए प्रेस करेंगे, कंट्रोल सी प्रेस करेंगे यानी कि ऑल और कॉपी, और उसके बाद कंट्रोल डी प्रेस करेंगे और यहाँ से हम इस वाले इमेज पे आएंगे जो कि बैकग्राउंड रिमूव है। तो इसे हम यहाँ से बड़ा कर लेंगे और यहाँ से क्रॉप टूल को सिलेक्ट करेंगे। तो जैसे आप क्रॉप टूल को सिलेक्ट करेंगे तो हमारा जो ओरिजिनल साइज है यहाँ पे पहले से ही फिल रहेगा, जो कि हमने इस इमेज से यहाँ पे लिया था। ये फ्रंट इमेज पे क्लिक करके इसका साइज आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो ये होने के बाद अभी आपको यहाँ पे बैकग्राउंड रिमूव वाले इमेज पे आना है और इसे बड़ा करके कुछ इस तरह से क्रॉप करना है और क्रॉप करने के बाद आपको यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप ओके करेंगे तो ये जो क्रॉप होगा ये ओरिजिनल साइज का जो इसका जो साइज है इसी के साइज में ये क्रॉप हो जाएगा। और ये क्रॉप होने के बाद अभी आपने जो इमेज को कॉपी किया यहाँ से, अगर आपने इमेज को कॉपी नहीं किया है तो सिंपली आप यहाँ से कंट्रोल ए प्रेस करेंगे, कंट्रोल सी प्रेस करेंगे, जो कि हमारा इमेज है वो कॉपी हो जाएगा जो ओरिजिनल इमेज है। और ये कॉपी होने के बाद इसे हम यहाँ से कट कर लेंगे और इसे हम यहाँ से बड़ा कर लेंगे कुछ इस तरह से और यहाँ से कंट्रोल भी प्रेस करेंगे। तो जैसे आप कंट्रोल भी प्रेस करेंगे तो हमारा जो इमेज है वो यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। और ये पेस्ट होने के बाद अभी हम यहाँ पे नीचे वाले लेयर को सिलेक्ट करेंगे जो कि हमारा बिना बैकग्राउंड का लेयर है, ये हम सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से कंट्रोल प्रेस करके इसके ऊपर ऐसे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप कंट्रोल प्रेस करके इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो इमेज है वो सिलेक्ट हो जाएगा कुछ इस तरह से।
और ये सिलेक्ट होने के बाद अभी हम यहाँ पे नीचे वाले लेयर को कुछ इस तरह से राइट क्लिक करके डिलीट कर देंगे यहाँ पे। और यहाँ से येस करेंगे तो हमारा जो नीचे वाला लेयर है वो डिलीट हो जाएगा। और ये अभी हमारा सिर्फ ओरिजिनल जो इमेज है वही रह चुका है। और ये होने के बाद अभी ये सिलेक्शन पहले से ही बना होगा, तो ये सिलेक्शन बने रहने के बाद अभी आपको यहाँ पे अपने कीबोर्ड में कंट्रोल शिफ्ट आई को प्रेस करना है। तो जैसे आप कंट्रोल शिफ्ट आई को प्रेस करेंगे तो ये सिलेक्शन जो है वो इन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि बैकग्राउंड सिलेक्ट हो जाएगा। और ये बैकग्राउंड सिलेक्ट होने के बाद अभी आपको अपने कीबोर्ड में डिलीट बटन प्रेस करना है। तो जैसे आप डिलीट बटन प्रेस करेंगे तो हमारा जो ओरिजिनल इमेज का बैकग्राउंड है वो रिमूव हो जाएगा। और इतना काम होने के बाद अभी आपको यहाँ पे कंट्रोल डी प्रेस करना है, यानी डी सेलेक्ट। तो जैसे आप कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो ओरिजिनल इमेज है उसका जो बैकग्राउंड है वो रिमूव हो चुका है। तो इसका जो क्वालिटी है वो भी खराब नहीं हुआ और साथ ही इसका बैकग्राउंड भी रिमूव हो चुका है। तो इतना होने के बाद अभी हम इसमें जो ब्लैक एंड व्हाइट इमेज है इसको हम यहाँ पे कलर में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं लेयर पैनल को कुछ इस तरह से छोटा कर लेता हूँ और यहाँ से देखेंगे तो यहाँ पे भी हमारा जो एक इमेज आपको यहाँ पे दिख रहा होगा लेयर वन, जो कि हमारा ये बैकग्राउंड इमेज है। तो आपको भी कुछ इस तरह से बैकग्राउंड को रिमूव कर लेना है। और रिमूव करने के बाद अभी आपको यहाँ पे नीचे क्रिएटिव फील्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको सॉलिड कलर का एक ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप कोई सा भी कलर चूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे ये वाला कलर चूज़ कर लेता हूँ और यहाँ से ओके करता हूँ। तो जैसे आप ओके करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो कलर है वो पूरे पेज में आपको दिख रहा होगा। तो इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे अपने कीबोर्ड में कंट्रोल आई प्रेस करना है। तो जैसे आप कंट्रोल आई प्रेस करेंगे तो हमारा जो इमेज है वो पहले जैसा हो जाएगा। और कंट्रोल आई प्रेस करने के बाद अभी आपको ये कलर फील्ड को सिलेक्ट कर लेना है, जो कि हमारा दूसरा लेयर है ऊपर में। तो ये सिलेक्ट रहते हुए आपको यहाँ पे ये मोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको कलर ऑप्शन को चूज़ कर लेना है। तो जैसे आप कलर को चूज़ करेंगे तो सबसे पहले हम इस फोटो में जो ये साड़ी का कलर है इसको हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, यानी कि इसको हम कलराइज करेंगे क्योंकि ये ब्लैक एंड व्हाइट है। तो सबसे पहले हम इसको ही कलर करते हैं। तो यहाँ पे ये कलर में सिलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे ब्रश टूल को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे ब्रश टूल सेलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे राइट क्लिक करके यहाँ पे कोई सा भी एक सॉफ्ट ब्रश चूज कर लेना है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे तेरह नंबर का जो ब्रश है वो चूज कर लेता हूँ। तो ब्रश चूज करने के बाद अभी आपको यहाँ पे ब्लैक दिख रहा होगा। अगर आपका यहाँ पे ब्लैक है तो यहाँ पे ऊपर वाला जो कलर है वो व्हाइट होना चाहिए। तो आपको यहाँ पे एक एरो की दिख रहा होगा, तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो व्हाइट कलर है वो ऊपर में आ जाएगा। अगर आपका व्हाइट नहीं है यहाँ पे ऊपर में तो आप यहाँ पे कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से व्हाइट कलर चूज करके ओके कर देंगे। यानी कि यहाँ पे अगर ब्लैक है तो आपको यहाँ पे ऊपर वाले कलर में व्हाइट चूज कर लेना है। और व्हाइट चूज करने के बाद अभी आपको यहाँ पे ब्रश टूल को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके आपको यहाँ पे कोई सा भी सॉफ्ट ब्रश चूज कर लेना है। और इतना काम होने के बाद अभी आपको यहाँ पे ओपेसिटी को भी फुल कर लेना है, फिलो को भी फुल कर लेना है। और यहाँ से फोटो को कुछ इस तरह से जूम कर लेंगे और यहाँ से जितना भी साड़ी का जो पार्ट है आपको कुछ इस तरह से ड्रॉ करना है। तो जैसे आप इसे ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो साड़ी का पार्ट है वो कुछ इस तरह से कलर होता हुआ नजर आएगा आपको। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे कर लेना। तो अगर आपका यहाँ पे कुछ इस तरह से ड्रॉ बाहर हो जाता है तो उसका भी मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करना है और यहाँ से आपको इस इमेज पे इसे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे कंट्रोल दबा के तो हमारा जो सिलेक्शन है वो बन जाएगा। और ये सिलेक्शन बनने के बाद अभी आप यहाँ पे अच्छे से ड्रॉ कर सकते हो कुछ इस तरह से। ये बाहर ड्रॉ नहीं होगा क्योंकि इसका जो सिलेक्शन है ये अंदर तक ही है। तो जहाँ तक ये सिलेक्शन है आपको वहीं तक ड्रॉ करना है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे ड्रॉ कर लेना। तो मैं यहाँ पे जल्दी से कर लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ।
तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे पूरा ड्रॉ कर दिया है। अगर मान लीजिए कि आपका ड्रॉ कुछ इस तरह से हाथ पे लग जाता है तो आप इसे कैसे हटाएंगे, तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे ये कलर को ऊपर नीचे कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे वाइट है तो आपको यहाँ पे इस एरो वाले बटन पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे ब्लैक आ जाएगा। अगर आपका ब्लैक नहीं है तो आप यहाँ पे ब्लैक सेलेक्ट कर लेना कुछ इस तरह से और यहाँ से ओके करेंगे। तो जैसे आप यहाँ पे ऊपर में ब्लैक सेलेक्ट करेंगे और आप इस तरह से ब्रश करेंगे तो ये पहले जैसा इमेज हो जाएगा। यानी कि अगर आपका यहाँ पे ब्लैक है और यहाँ भी ब्लैक है तो आपका इरेज होगा, और अगर आपका यहाँ पे वाइट है तो आपका यहाँ पे कुछ इस तरह से ब्रश होगा। तो इसी तरह से आपको देख लेना है। और ये कलर होने के बाद अभी आपको यहाँ पे कंट्रोल डी प्रेस करना है, यानी डी सेलेक्ट। और इतना होने के बाद अभी आपको इसका जो ऊपर वाला पार्ट है उसको आपको भी कलर करना है। तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे ये क्रिएट ए फिल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सॉलिड कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। और उसके बाद आपको यहाँ पे जो भी कलर का आपको ऊपर वाला जो पार्ट है क्लोथ का, उसको आपको कलर करना है। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से कलर चूज कर लेना। तो फिलहाल मैं यहाँ पे येलो कलर चूज कर लेता हूँ और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे आप ओके करेंगे तो ये कलर पूरा इमेज में आ जाएगा। तो इसको हटाने के लिए सिंपली आप यहाँ पे कंट्रोल आई प्रेस करेंगे। तो जैसे आप कंट्रोल आई प्रेस करेंगे तो फिर से हमारा जो इमेज है पहले जैसा हो जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे इसके लेयर को सिलेक्ट करके आपको यहाँ पे मोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप कलर करेंगे तो आपको यहाँ पे ब्लैक जो पट्टी है वो आपको दिख रहा होगा। तो अगर आपका यहाँ पे ब्लैक है तो आपको यहाँ पे व्हाइट कर लेना है सबसे पहले ऊपर, और ये व्हाइट ऊपर करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे ब्रश टूल को सिलेक्ट करना है। और यहाँ से सबसे पहले हम यहाँ पे इमेज को सिलेक्ट कर लेंगे ताकि जो बाहर जो सिलेक्शन है वो नहीं बने। तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्रेस करेंगे और यहाँ से इमेज पे ऐसे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप कंट्रोल दबा के इमेज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फिर से ये सिलेक्शन बन चुका है। और यहाँ से आपको ये ध्यान देना है कि आप जो भी कलर कर रहे हो उसका लेयर यहाँ पे सिलेक्ट होना चाहिए। तो फिलहाल अभी यहाँ पे सिलेक्ट है येलो कलर और यहाँ से हम ब्रश करते हैं कुछ इस तरह से। तो मैं यहाँ पे जूम करके थोड़ा सा कर लेता हूँ जल्दी से। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे पूरा कलर कर दिया है, लेकिन यहाँ पे कहीं कहीं जो एक्स्ट्रा पार्ट है वहाँ पे भी ये कलर लग चुका है। तो उसको हटाने के लिए सिंपली हम यहाँ पे ये ब्लैक को ऊपर करेंगे और उसके बाद जहाँ भी एक्स्ट्रा पार्ट जो कलर हुआ है यहाँ से कुछ इस तरह से इरेज कर लेंगे। और इतना होने के बाद अभी आप देख सकते हो कि हमारा जो ऊपर वाला जो क्लोथ है वो भी यहाँ पे कलर हो चुका है। और ये कलर होने के बाद फिर से हम यहाँ पे कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, यानी डी सेलेक्ट। और इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे फेस का जो कलर है वो आपको नेचुरल करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे इसे मिनिमाइज करेंगे कुछ इस तरह से और यहाँ से हम कोई सा भी एक इमेज ओपन कर लेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पे फाइल पे क्लिक करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से कोई सा भी एक कलर का जो इमेज है आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। कोई सा भी इमेज आप यहाँ पे ओपन कर सकते हो। तो फिलहाल मैं अपना इमेज यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा जो इमेज है वो ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे हम इसे साइड में रखते हैं कुछ इस तरह से और उसके बाद हम यहाँ पे ये वाले इमेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ से क्रिएट ए फिल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सॉलिड कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये कलर का जो ऑप्शन है वो खुल जाएगा।
तो ये कलर का ऑप्शन खुलने के बाद अभी आपको यहाँ पे ये दूसरे वाले इमेज पे आना है और यहाँ से जैसे आप इस पे आएंगे तो आपको यहाँ पे एक ड्रॉप दिख रहा होगा। तो इस ड्रॉप को आपको यहाँ पे कहीं पे भी फेस पे लगाना है। जैसे कि मैं यहाँ का कलर पिक करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हो कि इसका जो कलर है यहाँ पे पिक हो चुका है। और ये कलर पिक होने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और ये कलर पिक होने के बाद मैं इसे यहाँ से कट कर लेता हूँ। आप यहाँ पे कोई सा भी इमेज ओपन करके यहाँ पे फोटो का कलर पिक कर सकते हो। और फोटो का कलर पिक होने के बाद आप इसे यहाँ से कट कर लेंगे और यहाँ से इसे बड़ा कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये पूरे पेज में आ चुका है ये कलर। तो उसको हटाने के लिए कंट्रोल I press करेंगे। तो जैसे आप कंट्रोल I press करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो ये इमेज पहले जैसा हो जाएगा। और फिर से हम यहाँ पे ये लेयर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से इस मोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। और फिर से यहाँ पे ब्लैक है तो यहाँ पे हम व्हाइट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ब्रश टूल को सिलेक्ट करेंगे। और ब्रश टूल को सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करेंगे और यहाँ से हम इस इमेज पे इसे क्लिक करेंगे तो इसका जो सिलेक्शन है वो फिर से बन जाएगा। और ये सिलेक्शन बनने के बाद इमेज को जूम कर लेंगे कुछ इस तरह से। और जहाँ जहाँ ये आपको ब्लैक एंड व्हाइट दिख रहा है फेस का पार्ट जितना भी है आपको यहाँ पे ब्रश करना है। तो मैं यहाँ पे जल्दी से कर लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे पूरा जो फेस का जो कलर है वो चेंज कर दिया है। तो आपको भी कुछ इस तरह से कलर को पिक करके यहाँ पे ब्रश कर लेना है और इसे आपको यहाँ पे नेचुरल कर लेना है। और इतना होने के बाद कंट्रोल डी प्रेस करेंगे यानी डी सेलेक्ट। तो अभी आप देख सकते हो कि हमारा जो इमेज है वो कुछ इस तरह से दिखने लगा है। और मैं आपको पहले वाला इमेज दिखाता हूँ। तो ये कुछ इस तरह से पहले वाला इमेज था और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो अभी हमारा जो इमेज बना हुआ है वो कुछ इस तरह से है। तो अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहते हो, जैसे कि साड़ी का जो कलर है वो रेड है, अगर आप इसको चेंज करना चाहते हो तो उसके लिए हम यहाँ पे ये रेड कलर पे क्लिक करेंगे जो कि साड़ी का कलर है। और यहाँ से इस कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको जो भी कलर ऐड करना हो साड़ी का आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो आप किसी भी कलर में इसे ऐड कर सकते हो। तो फिलहाल मैं यही कलर रहने देता हूँ और यहाँ से ओके करता हूँ। और अगर आप इसका भी कलर चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे आप इस येलो कलर पे क्लिक करना और यहाँ से आपको जो भी कलर अच्छा लगे आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो कुछ इस तरह से। तो फिलहाल मैं यही कलर रहने देता हूँ येलो कलर, और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। और यहाँ से अभी आप देख सकते हो कि हमारा जितना काम है वो खत्म हो चुका है। अब हम इसमें एक बैकग्राउंड ऐड करेंगे, लेकिन उससे पहले इसका जो लिप्स का कलर है उसको भी आपको चेंज करना है। तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे ऊपर वाली सबसे लेयर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद फिर से हम यहाँ पे क्रिएट ए फील वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सॉलिड कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और फिर से हम यहाँ पे कोई सा भी कलर चूज करके ओके कर देंगे। ओके करने के बाद फिर से हम यहाँ पे कंट्रोल I press करेंगे। कंट्रोल I press करने के बाद हम यहाँ पे ऊपर वाली लेयर को सिलेक्ट करेंगे और लेयर सेलेक्ट करने के बाद फिर से हम यहाँ पे मोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और इस बार हम यहाँ पे करेंगे मल्टीप्लाई। यहाँ पे आपको मल्टीप्लाई दिख जाएगा तो सिंपली आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो मल्टीप्लाई चूज करने के बाद अभी आपको यहाँ पे ब्रश को चूज कर लेना है और इमेज को कुछ इस तरह से जूम कर लेना है अपने हिसाब से। और यहाँ से ब्रश का साइज आप यहाँ पे कुछ इस तरह से कम कर लेना। और इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे लिप्स का जो कलर है वो आपको चेंज करना है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे लिप्स का जो भी कलर है आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से यहाँ पे लिप्स का जो कलर है वो चेंज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे जल्दी से कर लेता हूँ, फिर मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ।
तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे लिप्स का जो कलर है वो चेंज कर दिया है। तो मैं आपको इसे जूम आउट करके दिखाता हूँ। तो इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे मूव टूल को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो लिप्स का कलर है वो चेंज हो चुका है। अगर आप चाहते हो इसका ओपेसिटी कम करना तो सिंपली आपको यहाँ पे ओपेसिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसका जो ओपेसिटी है वो कम कर देना है अपने हिसाब से। या फिर आप इसका कलर चेंज करना चाहते हो तो आप यहाँ पे कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी कलर ऐड करना चाहें आप यहाँ पे कर सकते हो। तो यही कलर रहने देते हैं, यही कलर अच्छा लग रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह से और यहाँ से ओके करेंगे और यहाँ से अगर आप ओपेसिटी और कम करना चाहते हो तो यहाँ से ओपेसिटी भी कम कर सकते हो कुछ इस तरह से। तो फिलहाल मैं यहाँ पे इसका ओपेसिटी रखता हूँ सेवेंटी के आसपास। और इतना होने के बाद अभी आप देख सकते हो कि हमारा जो इमेज है वो कुछ इस तरह से दिखने लगा है, यहाँ पे देख सकते हो। तो इतना होने के बाद अभी आपको इसका जो बैकग्राउंड है वो ऐड करना है। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे फाइल पे क्लिक करना है, ओपन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप कोई सा भी बैकग्राउंड चूज कर सकते हो। तो फिलहाल मेरे पास एक बैकग्राउंड है तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये वाला जो बैकग्राउंड है यहाँ पे ओपन हो चुका है और ये बैकग्राउंड को पकड़ के हम इस वाले पेज पे लाके छोड़ देंगे और इसे हम यहाँ से कट कर लेंगे और इस इमेज को हम यहाँ से बड़ा कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो बैकग्राउंड है लेयर में सबसे ऊपर है, तो इस बैकग्राउंड को हम लेयर में सबसे नीचे लाएंगे कुछ इस तरह से पकड़ के। और ये नीचे लाने के बाद अभी आपको यहाँ पे बैकग्राउंड को कुछ इस तरह से मूव करना है और यहाँ से आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हो। तो ये बैकग्राउंड कुछ इस तरह से रहेगा, आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर लेना। और एडजस्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप ओके करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो इमेज का बैकग्राउंड है वो भी लग चुका है। और इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे ये सभी लेयर को लिंक करना है कुछ इस तरह से। और ये लिंक करने के बाद सिर्फ आपको बैकग्राउंड को छोड़ देना है, बाकी सभी लेयर को कुछ इस तरह से लिंक कर लेना है यहाँ पे साइड से। और ये लिंक करने के बाद कंट्रोल ई प्रेस करेंगे। तो जैसे आप कंट्रोल ई प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो इमेज अलग है और बैकग्राउंड अलग है। तो ये होने के बाद अभी हम यहाँ पे अपने इमेज को सिलेक्ट करेंगे और इमेज को सिलेक्ट करने के बाद अभी हम इसमें थोड़ा सा कलर ग्रेडिंग करेंगे, जो कि इसका जो फेस है थोड़ा सा पीलापन लग रहा है, तो उसको हम सही करेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ पे इमेज पे क्लिक करेंगे, एडजस्टमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सिलेक्टिव कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कलर का जो ऑप्शन है वो खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपका रेड ऑटोमेटिक सिलेक्ट रहेगा। तो यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा येलो का, तो सिंपली आपको यहाँ पे येलो को कुछ इस तरह से कम करना है। यहाँ पे आप अपने हिसाब से कर सकते हो कुछ इस तरह से। और ये करने के बाद अभी आपको यहाँ पे कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको येलो कलर को चूज कर लेना है। और येलो कलर को चूज करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे फिर से इस येलो वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ से इसे भी आपको कुछ इस तरह से इसे कम करना है। यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से आपको साइड करना है। और ये करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और इतना होने के बाद अभी आपको इमेज में थोड़ा सा लाइट ऐड करना है, तो उसके लिए सिंपली आप यहाँ पे इमेज पे क्लिक करेंगे, एडजस्टमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा कर्व का, तो सिंपली आपको यहाँ पे कर्व वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और कर्व पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कर्व का जो ऑप्शन है वो खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कर्व को थोड़ा सा ऊपर करना है कुछ इस तरह से। यहाँ पे देख सकते हो इमेज में थोड़ा सा लाइट ऐड हो चुका है। और इतना होने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अभी आप देख सकते हो कि हमारा जो इमेज है वो कुछ इस तरह से बन के तैयार हो चुका है। तो मैं आपको पहले वाला इमेज ओपन करके दिखाता हूँ।
तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये पहले वाला इमेज है जो कि black and white photo था और अभी आप देख सकते हो ये इमेज को कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे आपको कितना फ़र्क दिख रहा होगा आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह से, जो कि black and white photo ये कुछ इस तरह से था और मैंने इसे कुछ इस तरह से कलर में बना के दिखाया आप लोगों को। तो आप भी इसी तरह से किसी भी black and white photo को कुछ इस तरह से कलर में बना सकते हो। तो अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।